हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग एक ऐसे स्टॉक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जहां पर आपको आने वाले समय में एक बड़ा मूव देखने को मिल सकता है। स्टॉक ने लास्ट वीक अपने ऑल टाइम हाई का BREAKOUT दिया है और अगर स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई के डायरेक्शन में मूवमेंट को कंटिन्यू करता है तो आपको आने वाले समय में एक काफ़ी अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं स्टॉक की। स्टॉक का नाम है MTARTECH और ये रहा इसका चार्ट। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, रीजन को प्रॉपर फाइंड आउट करते हैं एंड उसके बाद ये देखते हैं कि कौन से लेवल पर हम लोग इसे बाय कर सकते हैं, क्या हमारे स्टॉप लॉसेज होंगे और क्या हमारे पॉसिबल टारगेट हो सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो मैं टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो है वीकली का। तो इस स्टॉक को मैंने अराउंड 2200 रुपीज़ के आसपास भी दिया था। जिन लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है जाके आप उसे एक बार देख सकते हैं। तो इसको मैं क्या करता हूँ, रिमूव कर देता हूँ। एंड आज मैंने इस स्टॉक को क्यों सेलेक्ट किया, सबसे पहले वो रीज़न आपको बता देता हूँ, जिससे क्या होगा कि आपको भी कुछ सीखने को मिलेगा। देखिए, आप जितनी भी वीडियोस देखते हैं इंटरनेट पर, कोशिश करिए सीखने की। एक बात ध्यान रखिएगा कि स्टॉक मार्केट में जो भी इंसान लर्निंग पर फोकस कर रहा है ना, वो आज नहीं तो कल पैसा बना ही लेगा। तो कोशिश करिए कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप इस वीडियो से सीख पाएँ, क्योंकि देखिए मैं किसी भी इंडिकेटर या ऑसिलेटर का यूज़ नहीं करता, मैं सिंपल Price Action का यूज करता हूँ, जो कि आपको भी काफ़ी आसानी से समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, एक सिंपल हॉरिजॉन्टल लाइन को ड्रॉ कर देता हूँ। तो इसे हम लोग कहते हैं राउंड बॉटम पैटर्न। तो यहाँ पर जो पहला रीजन है वो है राउंड बॉटम पैटर्न का BREAKOUT, जो कि हमें लास्ट वीक में देखने को मिला है। तो पहला रीजन हमारा हो गया राउंड बॉटम पैटर्न का BREAKOUT। एक चीज़ आप यहाँ पर और नोटिस कर सकते हैं, वो है इसका ऑल टाइम हाई, जो कि समवेयर अराउंड 2500 रुपीज़ के आसपास था। एंड लास्ट वीक में हमें इसका भी BREAKOUT देखने को मिला है। तो सेकेंड रीजन हो गया एटीएच का BREAKOUT। एक चीज़ हम लोग यहाँ पर और ऐड करेंगे और वो है वॉल्यूम। तो आप देख सकते हैं जो लास्ट वीक का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस कई वीक के कंपैरिजन में सबसे ज़्यादा है। मतलब कि कंपनी जब से लिस्ट हुई है उसके बाद जो सबसे ज़्यादा हमें वॉल्यूम देखने को मिला है वो है लास्ट वीक में। इसका मतलब ये होता है कि जो BREAKOUT है उसको वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। और मैंने अपने सारे वीडियोज में बताया है कि अगर प्राइस मूव कर रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम, तो ये जो साइन होता है ये होता है बुलिशनेस का। और ऐसे केसेस में प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। Again I am talking about probability, not guarantee. तो जिन लोगों को गारंटीड लगता है तो वो मेरी वीडियोस ना देखें, ये उनके लिए नहीं बनी है। ट्रेडिंग हमेशा से एक प्रोबेबिलिटी का गेम रहा है। मैं फिर से कह रहा हूँ, ट्रेडिंग हमेशा से एक प्रोबेबिलिटी का गेम रहा है, गारंटी वाला गेम नहीं रहा है।
अब बात करते हैं कौन से लेवल पर हम लोग इसे बाय कर सकते हैं। तो अगर ये स्टॉक 2825 के अगर ऊपर निकलता है तो आपको एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कि आ रहा है twenty two hundred rupees closing basis पर। दैट मीन्स का स्टॉप लॉस थोड़ा सा हमारा बड़ा है, बट यहाँ से क्या होगा कि स्टॉक कितना भी ऊपर जा सकता है, क्योंकि स्टॉक जो है अपने ऑल टाइम हाई पर ट्रेड कर रहा है और अप साइड में हमारे पास कोई भी रेजिस्टेंस नहीं है। तो हर एक पाँच परसेंट या दस परसेंट के मुँह पर आप पार्शियल प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। तो आई होप कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.